Very good evening to all. Hello. तो चलो बच्चों शुरुआत करते हैं आज के सेशन की, ठीक है। जैसा कि मैंने कल बताया था आप लोगों को IMO class 9th का हमने वीडियो सॉल्यूशन कल हमने किया था, आज हम करने वाले हैं class 10th का वीडियो सॉल्यूशन, ठीक है बच्चों। स्टार्टिंग के जो 15 क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों के यहाँ पे होंगे मेंटल एबिलिटी के, देन उसके बाद 35 क्वेश्चंस जो हैं वो आप लोगों के होंगे मैथमेटिक्स के, ठीक है। वो सारी की सारी चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। There is a certain relationship between figure 1 and 2. Establish the similar relationship between figure 3 and 4 by the selecting a suitable figure from the options that would replace the question mark in the figure number 4. ठीक है, तो मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है, <coughs> नॉन वर्बल <coughs> एनालॉगी एक्चुअली, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस कर पा रहे हो, ये प्लस नीचे गया, ये माइनस ऊपर गया, तो मल्टीप्लाई तो नीचे आएगा, मल्टीप्लाई तो नीचे आएगा, तो ये वाला ऑप्शन तो गया, डिवाइड ऊपर जाएगा, तो एक्चुअली यहाँ पे मल्टीप्लाई लिखा हुआ है, छोटा सा लिखा हुआ है, ठीक है, उसके बारे में नहीं सोचेंगे ज्यादा, ठीक है। उसके बाद में एक चीज आप और नोटिस करना, ये चीज इधर आई है और इधर आने के बाद ये टर्न भी हुई है, ठीक है। तो जैसे ये एरो है, ये इधर आएगा और एरो जो है वो ऊपर की तरफ होगा, तो यहाँ पे भी एरो ऊपर है, यहाँ पे भी एरो ऊपर है, यहाँ पे भी एरो ऊपर है, ठीक है। उसके अलावा ये फिगर यहां आया, ये नीचे की तरफ होगा, तो वो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें देखते हैं, यहां पे ये जो एरो है ये अंदर की तरफ हुआ, बाहर से अंदर हुआ है, तो यहां पे बाहर है तो अंदर की तरफ होगा, तो एक्चुअली में यहां पे चारों फिगर में ही अंदर है, ठीक है, ये भी चला जाएगा ऑप्शन। तो option number D most accurate will be option number D is the right answer, ठीक है। Question number 2, how many such pair of letters are there in the word connection, each of which has the same number of letters between them as in the English alphabet? कल भी हमने किया था, कल आई थिंक हमने टेक्नोलॉजी के लिए किया था, आज यहाँ पे कनेक्शन के लिए पूछा गया है, ठीक है। C O double N E C T I O N, ठीक है। जो चीजें आपको डायरेक्टली दिख जाए सबसे पहले तो उसी पे टिक कर दो ना। तो अगर मैं बात करूं एन और ओ पे टिक कर सकता हूं, एक मिनट आवाज देख लेता हूं एक बार।
हम्म, सही है, ठीक है। एन ओ पे तो डायरेक्टली टिक कर सकता हूं। आफ्टर दैट, ठीक है, शुरुआत अगर अपन यहां से देखें, एक ये भी पेयर बन जाएगा, O P Q R S T, O N T, O P Q R S T, O N T पे आ गया, और एन ओ टी पे भी तो आएगा, एन ओ टी पे नहीं आएगा ओ, ठीक है। उसके अलावा ई एफ जी एच, इससे तो नहीं होगा, तीन तो बन चुके हैं, C D E F G H I J K L, O P Q R S T U V W, N O P Q R S T U, N O P Q R S T, E F G H I नहीं होगा, सी से भी आगे कुछ मैच नहीं करना, M N O P Q R S T U V W, O P Q R S T U V W, I J K L M N, एक I N और मैच होगा, ठीक है। तो टी से तो मुझे लग नहीं रहा कुछ आगे होगा, ई से भी नहीं होगा, तो 1 2 3 4, option C is the correct answer, option C is the correct answer, ठीक है, ऑप्शन सी जो आपका वो करेक्ट आंसर होगा। Read the given information carefully and answer the following questions. A hashtag, ठीक है, R is the daughter in law of Y. तो पहले तो अपन एक काम करते हैं, R is the daughter in law of Y, इस चीज को आप यहां पे एक चीज समझिएगा। ए हैशटैग मतलब ए का जेंडर दिया हुआ है, ए डॉलर ए का जेंडर दिया हुआ है, ए स्टार ए का जेंडर दिया हुआ है, ए परसेंटेज ए का जेंडर दिया हुआ है। R is daughter in law, R should be female ना, तो मतलब ये तो नहीं हो सकता ऑप्शन, ये तो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता, कारण क्या है, क्योंकि आर यहां सबसे लास्ट में आया, उसका जेंडर स्पेसिफाई आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। दूसरा, आर के साथ कौन सा साइन यूज हुआ है उसके बारे में आप देखो। अच्छा, वाई के लिए पूछा है, हैशटैग मतलब R hashtag Y, R is son of Y, तो ये भी नहीं हो सकता। R dollar, R is wife of S, चलो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। एंड आर परसेंटेज टी मतलब डॉटर ऑफ बी, ये भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इन दोनों ऑप्शंस पे अपन काम करेंगे, ठीक है। तो आई थिंक मेरे हिसाब से ये आंसर होना चाहिए। ओके, अच्छा, उससे पहले टी पे क्या हो रहा है उससे हमने को कोई मतलब नहीं है, हमको आर और वाई का रिलेशन देखना। आर डॉलर, डॉलर का मतलब क्या है, वाइफ, तो R is wife of S, ठीक है बेटा। हैशटैग Y is son of Y, S is son of Y, तो डॉटर इन लॉ ऑफ Y हो गया है, तो option B is the correct answer. Option C हो सकता है, मैंने ये नहीं कह रहा, but option B is also correct answer. Clear? चलो, How many such digits are there in the given arrangement, each of which is immediately preceded by a prime number? मतलब <coughs> how many such digits are there in the given arrangement, कितने digits है जिसके पीछे एक प्राइम नंबर है and followed by an even number, आगे एक इवन नंबर है। तो देखो ये तो नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। आई बात समझ में? ठीक है, क्यों? क्योंकि टू के पीछे प्राइम है नहीं यहाँ पे, फोर से पहले कुछ है नहीं यहाँ पे, और ये वाला टू भी नहीं हो सकता क्योंकि आगे एक इवन नंबर नहीं है। ठीक है, अच्छा ये फोर भी नहीं हो सकता क्योंकि फोर से पहले इवन प्राइम नंबर नहीं है। ठीक है, ये सेवन भी नहीं हो सकता क्योंकि सेवन के पहले प्राइम नंबर होना जरूरी था। वन भी नहीं हो सकता, सिक्स भी नहीं हो सकता, थ्री भी नहीं हो सकता, फोर भी नहीं हो सकता, टू भी नहीं हो सकता, थ्री भी नहीं हो सकता। मैंने वो सारे नंबर कैंसिल आउट कर दिए जिनके पहले एक कंपोजिट नंबर है, जिनके पहले एक कंपोजिट नंबर है। आप देख लो, टू से पहले कंपोजिट, सेवन से पहले कंपोजिट, वन से पहले, सिक्स से पहले, थ्री से पहले, फोर से पहले, टू से पहले। ठीक है, उसके अलावा बाद में इवन नंबर आना चाहिए। तो अगर बाद में ओड नंबर है तो देखो ये सेवन भी नहीं हो सकता, ये एट भी नहीं हो सकता, बाद में ओड नंबर, बाद में ओड नंबर, ये सिक्स भी नहीं हो सकता। तो आई थिंक काफी कुछ नंबर्स जो है 90% नंबर एलिमिनेट हो गए। अब देखो इस नंबर को देखो, पहले प्राइम नंबर है टू बिल्कुल है, बाद में एक इवन नंबर है एट सही है, तो ये आपका एक आंसर हो गया। अच्छा एट भी एलिमिनेट हो जाएगा, एट के बाद में इवन नहीं है। अगर मैं फोर के लिए चेक करूं तो फोर तो वैसे एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि फोर से पहले प्राइम नंबर है ही नहीं। ठीक है, ओके, नाइन हो सकता है क्योंकि नाइन के पहले प्राइम है थ्री और उसके बाद में इवन है फोर, कोई दिक्कत नहीं है। वन के लिए भी सही बात है, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्स के लिए भी सही बात नहीं है क्योंकि सिक्स के पहले प्राइम नंबर नहीं है। ठीक है, एट के लिए बात करूं तो बिल्कुल सही है, उससे पहले प्राइम है बाद में इवन, तो वन टू थ्री एंड फोर, तो answer is more than three. D is the correct answer, D is the correct answer, yes और नॉट. ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव। अच्छा यहां पे ये एल बड़ा सा था, ठीक है, तो ऐसा नहीं लग रहा है कि इसकी मिरर इमेज ही इधर बनाई है, तो इसकी मिरर इमेज इधर बना दो, एफ ये है तो इसकी मिरर इमेज में ये आएगा, इसकी मिरर इमेज में ये आएगा। ठीक है, उसके अलावा, उसके अलावा यहां से ये तो हो नहीं सकता बिल्कुल भी। ठीक है, okay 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 okay, ये फिल किया हुआ है, ये तो सही ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पहले फिगर काउंट कर लेते ना, फोर फाइव सिक्स होने चाहिए ना, ये तो नहीं हो, 1 2 3 4 5 6 सही है, कोई समस्या की बात नहीं है। ओके, मतलब ये लाइंस कुछ ऐसी बननी चाहिए। अगर मैं इनको यहाँ पे रखता हूँ तो, तो, तो एक्चुअली तीनों ही ऑप्शंस दे रखे हैं, ऑलमोस्ट सिमिलर है। एक बार एग्जाम में देख लेना बच्चों एग्जैक्टली कौन सा पैटर्न दिख रहा है, ठीक है। बनेगा तो मिरर इमेज, ठीक है। तो एक तो ये शेडेड पार्ट होना चाहिए, ये शेडेड पार्ट होना चाहिए। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये वाला शेडेड पार्ट नहीं है, ठीक है, लाइटिंग का थोड़ा इंपैक्ट है, तो बी आएगा, ठीक है। अगला, three position of a dice, which number is on the face opposite on the number 2। तो 2 के अपोजिट अगर मैं देखूँगा यहाँ पे 3 4, ठीक है, कोई भी दो डाइस उठा लो, ये दोनों डाइस उठा लो, 1 3 4 1 5 2, तो 2 के अपोजिट 4 आएगा। Option number A is the right answer, option number A is the right answer, ठीक है। 5 1 2 3 7 3 0, ठीक है। तो एक्चुअली में यहाँ पे हो क्या रहा है, 5 2 7 8 3 4 7 2 9, ठीक है। इन तीनों नंबर्स का सम किया गया, 5 प्लस 2 7 प्लस 1 8, 8 का क्यूब होता है 512, 512 प्लस 1 513, 3 4 2 मतलब 9, 9 का क्यूब होता है 729 प्लस 1, ठीक है। तो 3 3 6 प्लस 1 7, 7 का क्यूब होता है 343 प्लस 1 344। Option number C is the correct answer, option number C is the correct answer. हाँ बेटा आदित्य, ठीक है। Select the odd one out, इनमें से कोई एक ओड वन आउट निकालना है आप लोगों को। तो आप ये बीच में जो नंबर्स देख रहे हो ना, ये परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है, ये परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है। जैसे थ्री प्लस फोर सेवन हो गया, ठीक है, जे प्लस टेन ट्वेल्व हो गया, ठीक है बेटा। यहाँ पे आएगा सेवन प्लस फोर इलेवन हो गया, ठीक है, सही है। और यहां से आ रहा है एट प्लस इलेवन नाइनटीन हो गया, थ्री सेवन टेन आ जाएगा ना, टेन प्लस टू ट्वेल्व होगा, तो ऑप्शन सी, ठीक है। तो एक्सट्रीम में जो नंबर्स आपको दिख रहे हैं उनका सम करके परफेक्ट स्क्वायर कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है।
हम्म, बाप रे ये क्या है? Find the number of triangle, 1 2 3, 6 triangle तो ये दिख रहे हैं मेरे को, 1 2 3, 6 ट्राइंगल मेरे को यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है, 7 8, तो 6 6 12 13 14 ट्राइंगल तो मुझे साफ साफ दिख चुके हैं, 14 ट्राइंगल मुझे दिख चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे छोटे मोटे काउंट करते हैं, 15 16 17 18 19 20 21 22, answer is more than 23। क्यों? क्योंकि जब ये 22 दिख रहे हैं, 23 24 25 26, तो यही हो गए मेरे, बात खत्म। अगला देखो, ओके क्या है, the following letter are coded as follows, ये कोड यहाँ पे आपको दिया हुआ है। While coding the given word, following conditions are also be to observe. If both the middlemost and the last letter of the words are vowel, then their codes are to be interchanged. If both the middlemost and 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, if both the middlemost and last letter, middlemost and last letter are vowels, then their codes are to be interchanged. ठीक है, तो यहां पे देखा जाए 1 2 3 4 5 6 एंड 7, 7 अल्फाबेट है, मिडल ए है और ई है, ए और ई, ए का कोड है 7, ए का कोड है 7 और ई का कोड है 9, ठीक है। एंडिंग विद 7 आएगा, एंडिंग विद 7, ऑप्शंस को ध्यान में रखते हुए चलो, ऑप्शंस को ध्यान में रखते हुए चलो। एंड फोर्थ नंबर पे 9 आएगा, ये तो गया, एक ही से हो गया शायद, एक से हो गया ना, ठीक है। If both the first and middle most letter of the word are consonant, तो ये तो रूल ही अप्लाई नहीं होगा। If the middle letter is consonant, ये भी रूल अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। दैट्स इट, हो गया। Dot situation test, dot situation सबसे मतलब आसान बोल सकते हैं इस चीज को। तो सबसे पहला काम तो ये है कि रेक्टेंगल में एक ऐसी पोजीशन देखो जो सिर्फ अकेले रेक्टेंगल की हो, क्या वो हर जगह मिलेगा? बिल्कुल, यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है। देखो ये रहा, ये एक डॉट, जो रेक्टेंगल, ये वाला डॉट जो है ना, मैं यहां पे डाल दूंगा तो मुझे कोई आपत्ति नहीं होगी, ठीक है। अब circle and square, only circle and square, ठीक है। तो ये वाला डॉट देखो, तो ऑप्शन बी तो एलिमिनेट हो गया क्योंकि सर्कल स्क्वायर में कुछ कॉमन, ऑप्शन सी भी है, ओ option A elimination is best option ना, ठीक है। अगला देखो, a group of friend A B C D E F G are sitting around a square table while facing the centre, ठीक है। 8 लोग हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8।
A B C D R O, भाई साहब थोड़ा सा गेम है, हाँ ठीक है। Alphabetical order, A and B are sitting on the extreme top left corner, extreme top left corner, ठीक है, वो भी हम बाद में देख लेंगे। Extreme A and B are sitting on the extreme top left corner, extreme top right corner. A is on extreme left, तो अगर मैं यहां ए ले लेता हूं, यहां बी आ जाएगा, यहां सी आ जाएगा, यहां डी आ जाएगा। अब एक चीज का और ध्यान रख लेते हैं, ये इधर वाला हिस्सा मेरा लेफ्ट का है, इधर वाला हिस्सा मेरा राइट का है, ठीक है। G second to the right of H, okay. E sitting between B and C, E ये रहा, देखो E sitting between B, H is no sitting just next to C, ठीक है। ये यहां पे F is sitting between C and D, तो F यहां पे आ जाएगा भाई साहब। Who is sitting between G and F, G and F के बीच में कौन होगा? ये तो और कोई ऑप्शन ही नहीं बचता ना जी के लिए, और कोई ऑप्शन है क्या यहाँ पे? अब चेक कर लो एक बार, ठीक है, क्योंकि एफ यहाँ इधर, ई तो इधर आ गया ना, और कोई ऑप्शन है जी के अलावा? तो आई थिंक एक जो कंडीशन दे रखी थी ना एच नो, वो उसको छोड़ो, G second to the right of H, उसके कोई जरूरत थी नहीं वैसे। तो जी और एफ के बीच में कौन है? D, but option C. Question number 13, 3 3, ये क्या है? ओके देखो ये रोटेट हुआ है, रोटेट हुआ है, उसके बाद ये दोनों मर्ज हुए हैं, उसके बाद ये दोनों मर्ज हुए हैं, फिर इनके छोटू छोटू हिस्से लगे हैं, ऐसा ही कुछ हुआ है ना, ठीक है। तो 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 best possible figure, okay, best possible figure, stand up and down, ठीक है, ये ऑप्शन से तो गया नहीं, ये भी नहीं गया, ये ऑप्शन से गया, क्योंकि ये वाला फिगर है ना यहाँ पे छोटू में बनेगा, ये वाला फिगर है ना ये छोटू में बनेगा, ठीक है, ये तो सॉर्टेड है, कोई दिक्कत है नहीं है, ठीक है। नीचे वाला हिस्सा वो कोई दिक्कत नहीं है। अब बात, अच्छा ये भी वैसे गया, सी तो वैसे ही गया। अब बात ये, ये फिल्ड होगा या फिर नहीं होगा, ठीक है। तो यहां पे अगर देखा जाए।
अब ये एग्जैक्ट फिगर पेपर में क्या था, बी और डी में से कोई एक होगा एग्जैक्ट, एक बार आप देखिएगा, ठीक है। एक बार ये देख लेते हैं। हाँ, अब वर्ड अरेंजमेंट मशीन मतलब इनपुट आउटपुट ट्रेसिंग का प्रॉब्लम है। When given an input line of word rearrange then following a particular rule in each step, the following is an example of input and rearrangement. ठीक है, तो स्टेप 4 इज द लास्ट स्टेप। तो एक्चुअली में ये है ना डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज हुआ है शायद, ठीक है, कि डिक्शनरी के अकॉर्डिंग जो सबसे लास्ट में आएगा उसको सबसे पहले उठाया है, फिर सेकंड वाले को उठाया, फिर थर्ड वाले को उठाया, फिर आई थिंक फोर्थ वाला ऑलरेडी था, फिफ्थ वाला भी ऑलरेडी था, एंड लास्ट वाले को आपस में इंटरचेंज किया। तो डिक्शनरी के अकॉर्डिंग लास्ट है, ठीक है। स्टेप 2 ये है, as per the rule forward in the which of the following is definitely the input for the given step 2। अब ये बात आती है स्टेप 2 क्या होगा, ठीक है। तो स्टेप 2 अगर ये है तो इसका मतलब ये है ये दोनों चीजें जो है ना वो पीछे से कहीं से उठकर आई हैं, उसके अलावा जो भी पोर्शन था वो इस ऑर्डर में होना चाहिए। पहली चीज तो इज क्लोज, नियर, कम, डस्ट वगैरह वगैरह जो भी है, बट ये विंडो हो सकता है सेकंड पोजीशन पे ही हो, हो सकता है थर्ड पोजीशन पे हो, हो सकता है फोर्थ पोजीशन पे हो, हो सकता है फिफ्थ पोजीशन पे हो। कहां होगा? उसको आना तो फर्स्ट पोजीशन पे है, बट वो कौन से पोजीशन से आया, second, third, fourth, fifth, six, last कौन सी से आया? तो जब भी हम स्टेप से इनपुट पे जाएंगे ना, बहुत रेयर चांस होगा हम उसको सॉल्व कर पाए, ठीक है। सेम सीरीज बतानी है, सेम सीरीज बतानी है, ठीक है। तो अगर हम इसको देखें एक बार ये भी देख लेना, देखो ये बाहर वाला तो ट्रायंगल चल रहा है, ऊपर बाहर वाला सर्कल चल रहा है, बीच में स्क्वायर चल रहा है, सब चल रहा है भाई, ठीक है। देखो सर्कल यहां से आया, ट्रायंगल यहां से आया, स्क्वायर यहां से आया, सर्कल यहां से आया, तो ट्रायंगल बीच में आएगा कहीं ना कहीं। तो लो दो ऑप्शन तो गए, दो ऑप्शन तो गए। देखो ये सर्कल यहां आया, ट्रायंगल यहां आया, स्क्वायर यहां पे आया, सर्कल यहां पे आया, तो ट्रायंगल यहां पर आएगा, ठीक है। ट्रायंगल यहां से उठ के यहां गया है, स्क्वायर ये गया, सर्कल ये गया, ट्रायंगल ये गया, स्क्वायर, ठीक है। अच्छा इन दोनों फिगर में ना चेंजेस देख लेते हैं ना क्या है, ठीक है। तो ये भी सॉर्टेड है, इनके बारे में सोचना ही नहीं है कि दोनों में सेम फिगर है। हम सिर्फ ये एरो के बारे में बात कर लेते हैं।
ये arrow I think 90 degree anti clockwise चल रहा है, ठीक है। पहले यूं हुआ, फिर नीचे, फिर साइड में, फिर ऊपर, फिर वापस से यूं हो जाएगा। तो option C is the correct answer, option C is the correct answer. आई बात समझ में? ठीक है बेटा, चलो। The sum of the square of two consecutive even positive integer is 452. Find the greater integer. Sum of square of two consecutive integer. तो एक काम करते हैं, मान लेते हैं n square और n plus 2 का whole square is 452. N square plus n square is become 2n square plus 4n plus 4 minus 448 equals to 0. Plus 4 आएगा, ठीक है। यहां से आ जाएगा n square plus two n minus two two four equals to zero. अच्छा, टू टू फोर को क्या लिख सकता हूं? टू टू फोर को फैक्टराइज करूं, टू टू फोर को फैक्टराइज करूं, टू इंटू वन वन टू, ठीक है, फोर इंटू फिफ्टी सिक्स, ठीक है, four into fifty six, fifty six, ठीक है, फोर्टीन इंटू सिक्सटीन ना, फोर्टीन इंटू सिक्सटीन लिख सकता हूं। तो n का वैल्यू या तो 14 होगा या माइनस सिक्सटीन होगा, बट अगर 14 हुआ तो larger number will be plus sixteen, plus sixteen is the correct answer. Question number 17, r sine theta cos phi. देखो पहले x square plus r square कर लो, x square plus y square कर लो, तो ये बनेगा r square sine square theta बनेगा, क्योंकि देखो cos square phi sine square phi will become 1, और जब इसमें z वाला और ऐड कर दूंगा तो r square cos square theta add हो जाएगा ना, तो तीनों का sum is r square. Option number A is the correct answer, option number A is the correct answer, ठीक है। अगला देखिएगा, then find the value of C. Okay, P Q, tick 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 tick, ये रहा ए, ठीक है। तो यहां से आ जाएगा बच्चों A plus B plus C equals to one eighty, A plus B plus C equals to one eighty, कोई दिक्कत है? अब ए की जगह टू बाई सेवन बी लिख सकता हूं, बी की जगह सेवन बाई थ्री सी लिख सकता हूं, सी। अच्छा बी की जगह सेवन बाई थ्री सी लिख दो ना, ठीक है, plus seven by three C plus C, ये तो गया two by three, two by three, nine by three, three, four C equals to one eighty. तो I think forty five degree is the right answer, forty five degree is the right answer, ठीक है। X equals to seven and y equals to two, तो देखो सेवन टू जा फोर, सेवन फोर जा फोर्टी एट, आई थिंक इसका ही सॉल्यूशन है ये तो। सेवन माइनस फोर ये तो नहीं होगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, माइनस ट्वेंटी फोर तो ट्वेंटी फाइव होता है, और ये तो पॉसिबल ही नहीं है, नाइनटीन, ठीक है। Question number 20, a bag contains 6 orange, 9 yellow, 12 pink ball. Neither an orange nor pink. Orange और पिंक नहीं होना चाहिए, मतलब येलो होना चाहिए ना। नाइन बाय सिक्स और nine, fifteen, twelve, twenty seven, one by three is the right answer, D is the right answer, ठीक है। हाइट एंड डिस्टेंस का प्रॉब्लम है, हाइट एंड डिस्टेंस का। From the top of a 75 meter high tower, the angle of depression of top and bottom of a pole are found to be this and this, ठीक है। ये लो, ये 45 है, ये अगर h है तो ये भी h होगा, ठीक है। अगर मतलब मैं इसकी बात कर रहा हूं सिर्फ A B C D E, ठीक है। तो ये 75 माइनस एच हो जाएगा, ये है 60 डिग्री, ये कितना है 60 डिग्री है। अच्छा ये तो वैसे भी डायरेक्टली एच कैलकुलेट किया जा सकता है। अगर ये 75 है तो ये 75 बाई रूट थ्री है, ठीक है, तो ये भी उतना ही हो जाएगा। तो आंसर इज व्हाट, 75 बाई रूट थ्री, ये कैलकुलेट कर लेना, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। 25 रूट थ्री आएगा, 3 माइनस रूट थ्री चेक कर लेना कितना होता है। A pendulum swing through an angle of describes in length, length of the pendulum is what? Pendulum जो है ना वो ठीक है मूव कर रहा है, तो लेंथ ऑफ पेंडुलम पूछा है, दैट मीन्स उसका रेडियस पूछा है। Thirty upon three sixty, thirty upon three sixty into two into twenty two by seven into R, two pi R, eight point eight, मतलब ये हो जाएगा क्या, ठीक है, one by twelve, one by twelve, ठीक है, ट्वेंटी टू फोर जा एटी एट, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, ठीक है, ट्वेल्व सेवन जा eighty four, one six point eight, option number D is the correct answer, ठीक है। The curve surface area of a cone is this, pi R L आपको दिया हुआ है ट्वेंटी टू बाई सेवन। अच्छा, circumference of its base is 55, ठीक है, ठीक है, pi R H, 2 pi R is what, इसको मैं यूं ले लेता हूं, एक काम करता हूं, Pi R L is equals to seven seven zero, दोनों तरफ 2 से मल्टीप्लाई कर दो। 2 पाई आर का वैल्यू मुझे 55 दिया हुआ है, L equals to seven seven zero into two into eleven into five seventy, fourteen two जा 28 centimetre. Option number B is the correct answer, option B is the correct answer. ठीक है, कोऑर्डिनेट ऑफ ए पॉइंट, लो ये रहा ए, ये रहा बी, पी ये रहा, फाइव रेशियो थ्री, ए का एक्स कोऑर्डिनेट फोर माइनस सिक्स, ठीक है, minus thirty plus twelve minus eighteen by eight, ठीक है, option D, M X two plus N X one upon M plus N, ठीक है। HCF LCM are this and this, one of the number is 69, then find the another number. देखो पहली चीज तो ये है कि वो दूसरा नंबर भी जो होगा वो ठीक है। दूसरी चीज LCM is a multiple of 4, तो 4 का मल्टीपल कौन है यहाँ, ये तो नहीं है, ये भी नहीं है, ठीक है ना, 4 का मल्टीपल ही चेक कर लो सिर्फ और सिर्फ, ठीक है। ओके 276, ठीक है, या फिर एक काम और कर सकते हो अभी तो 23 276, one of the number is 69 equals to x, 23 जा 3 जा 3 9 जा 320 92, ऑप्शन नंबर ए। अच्छा 84 तो वैसे, सॉरी 84 तो वैसे एलिमिनेट हो जाएगा, 23 का मल्टीपल नहीं है ना, इसके बारे में सोच ही क्यों रहता। Alpha plus one beta plus one, actually ये है alpha beta alpha plus beta plus one. अगर आप लोगों ने लेक्चर देखे हो मेरे तो मैंने इसको प्रूव करवाया हुआ है, ये वन माइनस सी होता है, बट फिर भी लिख देता हूँ, ठीक है। तो अल्फा इंटू बीटा कांस्टेंट होगा which is minus P minus C, alpha plus beta होगा प्लस का पी प्लस का वन इक्वल्स टू शून्य, तो सी का वैल्यू 1 आएगा क्या? Option number A is the right answer, option number A is the right answer, ठीक है। देखो ये एंगल 80 है तो ये एंगल 100 होगा, अगर ये एंगल 100 होगा तो ये 50 होगा, बट आपसे पूछा कुछ और गया है, पूछा क्या है, find the value of ABC, A ए क्यू भी पूछा गया होगा, देख लेना, यहाँ पे टाइपो है, ठीक है, एक बार देख लेना। A x plus b y equals to a minus b, b x minus a y equals to a plus b. X का वैल्यू वन, वाई का वैल्यू माइनस वन, एक्स का वैल्यू वन, वाई का वैल्यू माइनस वन, ठीक है। मैंने सिर्फ यहाँ पे साइन कंपेयर किया है, एक्स की जगह वन, वाई का वैल्यू माइनस वन डाला मैंने, तो ये मेरे कंडीशंस फुलफिल हो रही थी, ठीक है। ऊपर वाले से फाइव पे पावर एन माइनस वन कॉमन ले लीजिएगा, फाइव माइनस वन बचेगा। यहां से फाइव पे पावर एन माइनस वन दोबारा से कॉमन ले लीजिएगा, फाइव प्लस वन बचेगा, four by six, two by three, ठीक है, फाइव प्लस वन, तो ये तो एलिमिनेट ही हो गया ना, ठीक है। अगेन इसमें एक टाइपो है, मैं एक बार देख लेता हूँ। Question number which one, twenty nine, हाँ अच्छा, उससे पहले मैं ना ए क्यू भी पूछा गया था, तो विच इज हंड्रेड फिफ्टी डिग्री। और यहाँ पे अगर देखोगे ना बच्चों, ये एन प्लस वन पूछा गया इन्होंने, एन प्लस वन पूछा गया, तो फाइव पे पावर एन कॉमन ले लो, ठीक है बेटा। तो यहाँ से वन बाई फाइव बनेगा ये, और ये फोर बाई सिक्स बनेगा, two by fifteen, two by fifteen. Option number C is the correct answer, option number C is the correct answer, ठीक है। Mean observation is a bar minus b कर दिया, प्रॉपर्टी है ये तो, अर्थमेटिक मीन की प्रॉपर्टी है, ये आंसर आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। देखो पी क्यू आर, अच्छा पी क्यू ये है, डबल हो रही है, सारी चीज डबल हो रही है, तो पैरामीटर कैलकुलेट कर लो इसका, एट पॉइंट एट, अच्छा डबल हो रहा है ना, ओके हाँ, eight point eight, four point seven, five, thirteen point five, twenty seven, option B is the right answer. Property है डायरेक्ट तो ये तो ठीक है। एंगल सी इज फिफ्टी फाइव, जी एफ ई, तो ये भी फिफ्टी फाइव ही होगा, ऑप्शन डी।
आप एक काम करो, x minus two y equals to six है, दोनों तरफ क्यूब कर दो, दोनों तरफ क्यूब कर दो, ठीक है, उससे आपका आंसर आ जाएगा। बिल्कुल ये बेवकूफी मत करना, x की जगह टू वाई प्लस सिक्स रख दो, ठीक है। या फिर एक सबसे अच्छा रिजल्ट और बताऊं मैं क्या करूं, सबसे अच्छी चीज बताऊं मैं आपको क्या करूं, y की जगह जीरो रख दो, x की जगह सिक्स रख दो। Y की जगह जीरो रखा, खत्म, x की जगह सिक्स रखा, two one six minus two one six, answer is zero, ठीक है। एंगल क्वाड्रिलेटरल दिया हुआ है, एंगल ए इतना दिया हुआ है, एंगल डी इतना दिया हुआ है, एंगल पी पूछा गया है। Okay, angle A plus angle C twice of angle B plus angle D, ठीक है। A plus C plus B plus D is 360, तो angle B plus angle D is 360, तो यहां से आ गया B plus D 120। अगर ये 120 आया तो A plus C 240 आएगा क्या? अब चेक कर लो वन बाय वन ऑप्शन से। आपसे एंगल B पूछा गया है, ठीक है। एंगल A का वैल्यू 140 दिया हुआ है, एंगल D का वैल्यू 60 डिग्री दिया हुआ है, 200 तो यही हो गया, ठीक है। तो B प्लस सी की वैल्यू आ जाएगी यहां से, B प्लस सी की वैल्यू आ जाएगी 160, A प्लस सी है आपके पास, दोनों को माइनस कर दो, A और B आ जाएगा, एंड सोल्व करो इसको, ठीक है। चलो 17 term from the end, A 70, A plus 16D, ठीक है, तो 175 माइनस 16 इंटू 4, 64, ठीक है। तो आई थिंक 111 is the right answer, 111 is the right answer. वैसे ये देखते ही दो ऑप्शन तो वैसे एलिमिनेट होने थे, इवन नंबर इस सीरीज में कभी नहीं आएगा, ठीक है। The sum of the year in which they were born. At the end of year 2002, Ram was half as old as his grandfather. ठीक है, राम एंड इसके ग्रैंडफादर वाज हाफ, ठीक है। अगर ये x एज का है तो ये 2x एज का है। इन 2002, इन 2002, ठीक है, ओके, ठीक है। अब एक चीज समझना, लेट सपोज 2001 में राम पैदा हुआ था, तो x का वैल्यू 1 आएगा। अगर मान लो x का वैल्यू 1, मतलब मैं ये बोल सकता हूं क्या, राम का बर्थ 2002 माइनस एक्स में हुआ, ये 2002 माइनस टू एक्स में हुआ, इन दोनों का सम 3854 है, तो थ्री एक्स का वैल्यू 4004 माइनस 3854 आ गया। यहां से सिंपल सा x निकालो, सिंपल सा x निकालो, ठीक है। एंड ओके, एक मिनट और। An open metrically conical tank is 3 meter deep and circular top has a diameter of this meter. Find the cost of tin plating in surface, ठीक है, 100 centimeter square in a surface ना, तो I think we have to calculate only pi r l, ठीक है, 8 मीटर। मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूँ कि डेटा एकदम सही है क्या, क्योंकि मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है। दया क्लास 7 क्वेश्चन नंबर 37, ठीक है, ओके। तो सबसे पहले तो देखो ये करेंगे 3.14 पाई आर 4, अच्छा स्लैंट हाइट तो 5 हो गया ना, मैंने 8 समझ रहा था, डायमीटर है ये तो, पाई आर एल हो गया, ये आपका थोड़ा सी एस ए आ गया, ठीक है। मीटर में हो रहा है ना, 100 100 100, ठीक है। ये मीटर में, ये सेंटीमीटर में, तो मैंने मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर दिया, ये तो गया, ठीक है, एक जीरो और गया, ठीक है। तो यहां से 2500, 314 into 10, 3140, option C is the right answer, option C is the right answer, ठीक है। स्टैचू इतना tall stand on top of a pedestal from a point on the ground, ये लो, ये लो। Angle of elevation of top of statue is 60 degree, ये लो। From the same point the angle of elevation top of pedestal is 45 degree, ये भाई साहब लो, ठीक है।
अगर ये h है तो ये h है, ये 2.4 है। अब tan 60 यूज करेंगे हम, tan 60 h plus 2.4 divided by h, ये आएगा आपका रूट थ्री, ठीक है। तो ये आ जाएगा root three minus one h two point four, one point two root three plus one. Option number A is correct answer, ठीक है। A and B can complete a work in 15 days, 10 days respectively. तो A can do the same work in 15 days, then in a one day 1 by 15 part कर पाएगा वो, ठीक है। They started doing the work together but after 2 days, मतलब 2 दिन तक इन्होंने काम किया, इतना काम हुआ। B had to leave and A alone completed the remaining work, ठीक है। तो टोटल काम अगर 1 था तो इतना काम हो चुका है, ठीक है। तो 1 माइनस कितना हो गया, ये 30 एलसीएम आ जाएगा, 15 टू जा 4, 10 थ्री जा, आई थिंक इतना काम बचा हुआ है, इतना काम बचा हुआ ना, एक बार चेक कर लो यार, कैलकुलेशन सही किया ना आपने, 15 टू जा, ठीक है। Remaining how many days the whole work was completed, तो रिमेनिंग काम इतना सा है बेटा, इतना सारा है, ठीक है। तो मान लेते हैं एक्स डेज के अंदर काम हुआ है, तो एक्स बाई 15, ठीक है, x by 15, 23 by 30, 15 to जा, ये तो कुछ गड़बड़ हुआ है ना, एक मिनट वापस देखते हैं। A B, respectively 15 and 10 days के अंदर, ठीक है। अगर ए 15 डेज में कर सकता है तो एक दिन का कैपेसिटी उसका होगा 1 बाई 15। दो दिन तक उन्होंने काम किया है, 2 बाई 15, 2 बाई 10, ठीक है। रिमेनिंग एक्स डेज और मान लेते हैं ए ने काम किया है इक्वल्स टू 1, ऐसा कुछ होना चाहिए, ठीक है। तो यहां से अगर मैं देखूं एलसीएम इज 30, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, 30, 15 टू जा 4, 10, अच्छा ये 6 आएगा, मैंने वहां पे 4 3 लिख दिया था, ठीक है। 15 टू जा two x is equals to 1, तो two x equals to 30 10 20, x equals to 10, x equals to 10, तो 10 प्लस 2 12, आंसर इज 12, ठीक है। A library.
Charges 5 4 डे 1 एंड उसके बाद तो 5 प्लस एक्स माइनस 1 है ना, अगर टोटल एक्स डेज के लिए यूज किया है तो फाइव एक्स माइनस वन क्या हो रहा है ये, एक्स प्लस फोर हुआ ना, ये ये रहा। Option D is the right answer, option D is the correct answer. The top of an ice cream cone is in the shape of hemisphere. The height of the conical part is this and base radius is this. Find the volume. तो एक्चुअली हेमिस्फीयर है two by three, twenty two by seven, R cube, two point one, two point one, two point one plus one by three, twenty two by seven, two point one, two point one into five point eight. Simple सा है, ठीक है। Two pipe running together can fill a constant in five four hours, ठीक है। तो एक काम करते हैं, पाइप ए है, पाइप बी है, ध्यान से सुन लेगा। अगर मान लो ये एक्स आवर्स के अंदर फिल कर सकता है तो ये एक्स प्लस सिक्स आवर्स के अंदर फिल कर पाएगा, ठीक है। अगर ये एक्स आवर्स में फिल कर सकता है तो वन बार में, वन आवर में one by x part fill कर पाएगा और ये one by x plus six hour fill कर पाएगा। दोनों को फोर आवर्स रिमूव किया है, दोनों को अगर मैं बात करूं तो four by x plus six is equals to one, यहां से एक्स का वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। Sandeep has a plot in the shape of a triangular perimeter of this. If two sides of 29, दो साइड तो 29 है, तीसरी साइड 25 है ना, ठीक है। चेक करो 29 है और 54 अगर पैरामीटर है तो 17, 12 एंड 25। तो एरिया पूछा है ना, 27, 10, 27, 12, 15 एंड 2, यही बनेगा बच्चा, ठीक है। तो यहां से एक तो 3 बाहर आ गया, एक 3 और बाहर आ गया, एक 10, 3 3 9 3 metre square. Option number D is the correct answer, ठीक है। Next one, in a book shelf there are 87 book of mathematics, remaining books are of the other subject. Book of mathematics is three by seven, तो eighty by seven divide by eighty seven plus x is three by seven, ठीक है। तो अब तो हो जाएगा, अब तो क्या दिक्कत है। Find the number of book of the other subject, other subject, ठीक है। तो 87 से तो ज्यादा ही होंगे, ऑब्वियस सी बात है। अगर 87 होता तो ये काउंट वैसे भी वन बाई टू होता, ठीक है। अच्छा 87 से भी कितनी ज्यादा होंगी, 29 थ्री जा 87 होता है ना, तो 29 फोर जा 136 होता है, 29 फोर जा 116 होता है। Option number A is the right answer, option number A is the right answer, ठीक है।
In a bangle shop, if the shopkeeper display the bangle in the form of a square, then he must left with, मान लेते हैं, मान लेते हैं मैं, ए, n square plus 38, ठीक है। If we want to increase the size of the square by 1 unit each, तो इस बार n plus 1 का होल स्क्वायर हो जाएगा, बट 25 बैंगल्स कम पड़ गए, कोई बात नहीं, तो ये 53 आ गया, ये 2n प्लस 1 आ जाएगा, सॉल्व कर लो, तो यहां से 2n का वैल्यू 52 आएगा, तो n का वैल्यू 26 आ जाएगा, 26 यहां पे रख दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। Nth term of AP is given by then find the common difference of an AP, तो common difference will be 5, तो option B and option D दोनों ही एलिमिनेट हो गए। 8 times 8 AP, 8 times of 8 term of an AP equals to 15 times the same, 23rd term will be 0। Result है ये तो बच्चों, ये तो रिजल्ट है, आप लोगों ने पढ़ा होगा N A N equals to M A M, then A M plus N का वैल्यू शून्य होता है। 47, Y axis divide the line segment minus four by eight, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो Y axis divide the line line segment 1 ratio 2 आएगा, ना कि 2 रेशियो 1 आएगा, पहली चीज तो ये, तो ऑप्शन ए और बी तो गए, सॉरी ऑप्शन ए तो गया, ऑप्शन सी भी गया, ठीक है। क्या बोल रहा है, are the point of diameter A B of circle with centre O, तो 5 प्लस एक्स का वैल्यू 4 आएगा, 5 प्लस, दोनों ही फॉल्स है यार, दोनों ही फॉल्स है, D is the right answer, D is the right answer, ठीक है। Next one, the zeros of the quadratic polynomials are, तो इनका एक बार प्रोडक्ट करके देखो, 4 4 आ रहा है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। सम ऑफ रूट करके देखो, 8 बाई रूट थ्री आ रहा है क्या, 2 root three plus one by root three, बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत नहीं है। Alpha and beta are the zero of quadratic polynomial is, then the value of alpha plus beta, alpha plus beta is 1 actually, minus four plus four, ऐसा कुछ बनेगा ना। ये 7 का रोल कहां से आ गया इसमें, 7 का रोल तो है नहीं कुछ, तो ये तो फॉल्स है। True and false, true and false, देखो ये तो हो नहीं सकता, ये भी हो नहीं सकता, ट्रू एंड फॉल्स ही होगा, तो ये भी नहीं हो सकता, ये बचा लास्ट वाला, then the value of k is 0, तो एक काम करो ना, के का वैल्यू पहले ही 0 डाल दो, तो वैसे भी सम ऑफ रूट 3 आ रहा है मेरा, पॉसिबल ही नहीं है। अगला देखते हैं, एनसीईआरटी में ये कई जगह आपने प्रूफ किया है, ये वाला a sine theta plus b cos theta equals to c अगर दिया हुआ हो तो a cos theta minus b sine theta equals to अगर डी है तो a square plus b square equals to c square plus d square होता है, वो रिजल्ट हम यूज करेंगे। तो पहले वाले का थर्ड मैच होगा, पहले वाले का पी का थर्ड से मैचिंग होगा, सिर्फ एक ही ऑप्शन है। ये टेन थीटा आएगा, क्यू का चेक कर लेना, ठीक है। R sec square theta into cos square theta will become one, root three by two plus root three, three by two बनेगा, टू रूट थ्री ऐसा कुछ बनेगा शायद, चेक कर लेना, ठीक है। Last one, the pair of linear equation has a unique solution, has a unique solution, ठीक है। अच्छा, x प्लस टू वाई इसको थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा, हैज नो सॉल्यूशन आएगा ना, ठीक है, हैज नो सॉल्यूशन आएगा ना। सेकंड वाले में नो सॉल्यूशन एक ही जगह है शायद, एक ही जगह। और इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन के लिए आएगा two by k one by three k by eighteen, ठीक है, सिक्स आ जाएगा, सिक्स आएगा ना सेकंड वाले में देख लो, ओ एक मिनट, सिक्स आएगा, wait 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 wait, no unique आएगा, इसका यूनिक आएगा, ये तो नहीं होगा, फाइव भी वाला भी नहीं होगा, unique. Option number A is the right answer, option number A is the right answer, ठीक है। तो देखो पेपर एकदम ये आसान था, बस टाइम कंस्ट्रेंट का इशू हो सकता है, बट स्मार्ट वे में करोगे, डिविजिबिलिटी रूल, ठीक है, फैक्टर्स, मल्टीपल्स, इन सब चीजों का ध्यान रखोगे ना, बहुत ही आसानी से आप इस पेपर को, मतलब आपको जो गिवन टाइम था उसके अंदर आप कर सकते थे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ntse का पेपर हम सोल्व करेंगे ऑनवर्ड, मंडे ऑनवर्ड, ठीक है बच्चों। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।